उम्याश्री स्वयं सुकिदेनाम भवने स्वलक्ष्मी पापात्म नाम्गृदे आम्रदे सुबुद्धी शद्धास अताम गुलजनाप्रभवास लज्जा ताम्त्वाम नतास्म परिपालाय दे विश्वमी नमस्कार मैं हूँ आचारे विक्रमातित्य आचारे वानी चैनल पर आपका स्वागत है आज का विशे हमारा जो है व्रशब राशी वालों के लिए छे तारी का अवसर गुरुवार का अवसर अमवस्या है और यह अमवस्या अभियत खास है शनी जैंती है इस दिन वड़ सावित्री का अवरत है असंभव को संभव करने का दिवस है पीछ शनी आपके अनुखूल नहीं चल रहे है आपकी राशी की तो अनुखूल चल रहे है चिंदा ना करे उसको और ठीक कड़ने का अफसर भी है शनी को पसंद न करने के यथि शास्तर में अनेक उपायवर नित है शनी जैंती के दिन एक खास उपाय कर लेना चाहिए कहा जाता पिप्पलाद रिशी की जो कथा सुन लेता है उसके शनी के तमाम दोश दूर होने के पंजा ने सकंद पुराण के अंदर इस कथा को बड़े अद्बुत रूप से बताया गया है कई मतों में अलग रिश्यों ने अलग कहा जाता है अनिक कथाएं विचलित रहती हैं लेकिन के दिश्यकोर्ण से पिपलाद रिशी को आशिरवाद स्वयम ब्रह्मा जी ने दिया था कि जो उनके मंतर का जब कर लेगा उसका शनी का नेगेटिव प्रभाव नहीं पड़ेगा हमने विवेकान योग आश्रम में शनी ग्रह शान्ती महायके पे होने वाले इस यगे में उन मंतरों का वेशेश तोर पर स्थान देने का प्रयास किया लेकिन लोग बहुत दूर दूर है तो इस कथा का श्रमण दर के उसका महात्म समझ सकते हैं कहा जाता है कि एक काल में भहनुकर दुरविक्ष पड़ा समस्त लोग एक स्थान को छोड़ कर जा रहे थे ऐसे में देवयोग से ऐसा योग बना कि रिशी जब वहां से बदारपन कर रहे थे तो वहां पर पीछे पलाद नाम के एक रिशी पुत्र था वो महीं देह गया जब लोग विपता के समय में परयान करते हैं तो ऐसी सिदी बन जाती है तो कहा जाता है बालक बहुत चोटा था और व ये जीवन इस परकार से चलता रहा कहा जाता है कि एक दिन वहां से एक रिशी जा रहे थे उन्होंने सुन्दा तरीके से कहा जाता है उनको आशिरवाद भी प्राप्त हुआ सुन्त महात्माओं का और साधना और बढ़िया चलती रही लेकिन उस बालक ने विशिशतर पर उन्हों से प्रश्ण किया कि हे वहराज हमें बताएं कि मेरे जीवन में ये कश्ट क्यों आया कि मेरी स्तेती ऐसी रही कि परिवार से भी दूर हो गया और इस पीपल के पेड़के कोटर में रहकर मुझे अपना जीवन यापन करना पड़ा तो उन्हों रिशी ने उनको बत और उन्हें अकाश मार्ग पे देखा और शनी महाराज वहीं से देखते ही उनकी दृष्टी पात होती हुए कहा जाता है कि उस धरा पर उसी जगे उनके जहाँ पीपल का पेड़ता वहीं आकर जमीन पर गिरे और उनी के कारण से उनके खुटनों में चोट लग गई उस दिन से शनी की स्थिति जो पंगू हो गए शनी कहा जाता है उस दिन शनी भी पंगू हो गए उस दिन से जब शनी महाराज उस धरा पर आकर गिरे तो प्रत्वी जो संसार का जो चलन था वो डिकर में आ गया ब्रह्मा स्वयम उपस्तित होते हैं महाँ पर कहा जाता है रिशी को क प्रमानुसार प्रभाव देते हैं लेकिन अब इनको शमा करें आप तो कहा जाता है कि ब्रह्मा के आशिरवाद से उस दिन ऐसा योग बना कि कहा गया कि जो आज के दिन इस जो शनी की जैन्ती के अवसर पर जो पिप्पलाद रिशी का नाम लेगा इस कथा का श्रवन करेगा उस पर शनी अपना नेगेटिव प्रभाव नहीं दिखाएंगे तो ये कथा का श्रवन करकर जो इस मंत्र से भवान को पसंद करने के शनी के प्रसंद के निमित्र शनी का आशिरवाद है प्रवान बिम्मा का आशिरवाद है जो वहाँ पर एक यग्य भी देते हैं तो प्रवाद में भी इस प्रवाद कथा बताई गई है तो आप अवश्य इन कथाओं को महत्तु रूप समझ कर इस्तिती का महत्तु समझते हुए कारे करने का प्रयास कीजिए ये शास्त्र में वर्णित कथाएं हैं और इन सब के द्वारा शनी जैन्ति पर हमने भी विवेका अवश्य इसमें सम्भलित होकर हनुबान चाली सागे स्वाठा रहेंगे हमने विविन्य प्रकाष से superst विदिए के नुसास समस्त विदियां बनाई है जैसे का ह culture पाहा गया चैने को मिल जो पिशिषतर पे जब उन्होंने लंगा का देहन की तो ये भी शास्त्रों क लेकिन आज संसार विचित्र विडम्मना में फस गया है कोई तेल चलाए जा रहा है कोई कुछ और उपाय किया जा रहा है कोई नगी पैने जा रहा है तो इन सब विचित्र स्तित्यों से हटो सीथे साधे उपाय शास्त्रुप्त विधी के अनुसार से करो देखे शनीवी प् तो इस्तिधी का लाब अवश्य लेने का प्रयास कीजिए। आपके एग्रिसिवनेस से उनको भी हानी हो रही है। तो ये करने से सूरे के दोश दूर हो जाते हैं। में बैठे हुए शनी महारज बहुत सुन्दा योग में राहू बहुत सुन्दा योग में बन रहे हैं ऐसे में दान पुन्न करने का प्रयास करें दान से हाथ पीछे ना कीछे कोई जरुवत मंद वेक्ती रास्ते में दिखाई दे जाए तो अवश्य यवी अवसर हो तो आप जितनी अपना बन सकते हैं उसको अवश्य करने का प्रयास करें सायोग आपके लिए भाग्योदे करने का योग बन सकता है देकि भाग्योदे होता है दोग के पास जो भाग्यवानों से लोग कुछ से रिक्वेस करने का प्रयास करते हैं सेवा भाव मांगने का प्रयास करत दुर्भागी शालियों से कौन मांगता है यदि आपकी सामर्थ हो तो अवश इस दिन ऐसा योग बन रहा है आपकी राशी के अनुसार से लोग सेवा जितना करोगे उतना मेवा पाओगे तो अवश ध्यान रखते हुए कारे करें शनी भी अनुकूर हो जाएंगे आपके लि पूरुषार्ट की योग हैं लेकिनli एक बात ध्यान रख्येगा बहुत सारे फालतू काम आपकी जिनमे सकते हैं उन से बच्ते व्वेकारे कीजगा हैं बहूत सारे लोग बहुत सारे रिष्टेदार् आपको फालतू काम भशाने का प्रयास कर सकतें धूत्य इन तिम दिन तो ध्यान रखो, नए कारियों का आरंब करने के लिए दिन अच्छा नहीं दिखाई दिता, और जैसा आपको कहा गया है कि समय का ध्यान रखें, विकास समय को बरबाद ना करें, और शिष्ट कारियों में समय लगाएंगे तो अनुकूल रहेगा समय आपके लिए, समय को जिसपका आज एक तो गोचर के दिश्टी कोर्ण से किया जाता है, जिसके साथ हम आपके साथ लगाता जुड़े रहते हैं कि यानि आज के ग्रह योग आपकी राशी के अनुसार से, चंद्रमा जहां आपका विराजमान है, वहां के दिश्टी कोर्ण से देखते हुए, आ आज गोचर के दिश्टी कोर्ण से जब हम राशी के साथ से फलित करने का प्रयास करते हैं, तो एक जनरल के ग्रह सकते हैं, कि किस प्रकार के ग्रह हो गया है, अब विक्ति जिस पाइदान पर बैठा है, आप समझें कि पहली मंजिल पर है, दूसरी मंजिल पर है, सौभी मं गरतन क्या हो रहा है किस प्रकार से परिवरतन का योग बन रहा है उन सब चीजों की गढ़नाएं हम आपके समक्षू पस्तित करते हैं और जनमपत्री को समझने के लिए गहन अध्यन की आवशक्ता होती है मूल जनमपत्री को समझ कर फिर गोचर की ग्रहय दिश्टी को देख कर अपने जीवन में आने वाले समय को मूल रूप से समझने का प्रयास कीजिए ग्रहय योग क्या किस प्रकार से खेल कर रहे हैं और हमारी जोतिश कड़नाओं के माध्यम से हम इस समय में जब आपके साथ रहते हैं तो हम वास्तुक तरपर पराणिक कथाओं के माध्यम से उपराणिक योगों के माध्यम से जो विशेषतर पर पंचांग के अंदर हरोष लिखी होती ही कि आज कौन सा हुट्सव है, किस प्रकार का वार है, कौन सा नक्षितर है, उसके अनुसा से कौन सा उपयोग जो शास्त्र के अनदर उपाय इत्यादी वरणित हैं, जो हम इस उन कथाओं को साथ जोड़कर उन उत्सवों को साथ जोड़कर यदि उपाय करेंगे तो वास्तिक तोर पर उनसे कल्यान का मार्ग ही प्रशस्त होगा आज जोतिश विज्ञान के मादम से बहुत सारे लोग केवल टोटकों में फंस जाते हैं और ये कैसा कर लो देखे कथाओं को ही जोड़ते हुए उन पौरानिक मतों को जोड़ते हुए उन पौरानिक वास्ति उत्सवों को जोड़ते हुए उन उत्सवों को आपके साथ वर्णत करने का प्रयास करते हैं और यदि उन उपायों को आप करेंगे तो हमाई ये विश्वास है हमने देखा है कि पुराणी कथाएं जो हैं बड़ी महत्वूर्ण हैं और पंचांग ने उनको बहुत बढ़िया तरीके से समझाने का प्रयास किया है तो हम उनकी सबके माध्यम से आपको आपके समय के अनुसार से उन सब उपायों को जो बताते हैं अवश्य करिए देखिए परिवर्तन का य आपके सालों में सद्गूर अचारिशी किशर देव जी के महाराज के सानित में विभिन भारती पराविद्याओं पर शोत किया चाहे वो मंत्र विज्ञान है चाहे वो यग्य विज्ञान है चाहे वो भारती है विभिन शेत्रों में योग विज्ञान के माध्यम से और परिवर्टन का योग बना विभिन ग्रहे योग ऐसे थे कि विकट परिस्तिती में थे केस पे केस कोड में जमानत भी नहीं हो रही थी लेकिन ऐसे में दुरगा दुरगा आति शमनी का सुंदर भगवती दुरगा का प्रियोग किया गया और उन केसों के माध्यम से उनके परिजय प्राप्त करने के लिए वो अद्धुत रूप से कारे करता है हमने हजारों बार करके देखे ये सारे प्रियोग बिल्कुल प्रत्यक्ष रूप से काम करते हैं शद्धा के साथ विश्वास के साथ इन सब चीजों को किया जाए तो जीवन में कष्ट के दूर विग्रे विराजमान है जो 1947 में मुल्तान से आया और आज उनके ही सानिद में चमतकारिक मंत्रों का यगी जब करते हैं तो उनके कारें की मनोकामनाओं की फली भूती होने में हम बहुत अद्धुत प्रियोगों करके देखा गया है कि वह फली भूत होते हैं चमतकार ओपस जो चल रहा है गौशाला की चल रही है साथ-साथ विबिन भंडारे चलते रहते हैं समय सब पर आप सब भी उन सब प्रारिक रहों में आश्रम के साथ जुड़ सकते हैं आपका स्वागत है धन्यवाद